जैसा कि ये कौन हो? हे गाइस, प्रेम ब्लॉग्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं प्रेजेंट टाइम में मैं इंदौर में आया हुआ हूँ वीडियो शूट करने के लिए, और ये मेरे जीवन का फर्स्ट चैलेंज है कि मैं आज अकेले आया हुआ हूँ। मेरा कैमरामैन दिवाकर भाई भी आया है मेरे साथ में, लेकिन यहाँ पे नहीं आया है शूट करने के लिए क्योंकि वो ट्रेन में कुछ ज़्यादा ही उल्टा सीधा चीज़ खा लिया था तो उसका पेट ख़राब हो गया था, इसलिए वो आ नहीं पाया। मैं फिर भी रिस्क लेके अकेले आ गया हूँ वीडियो शूट करने के लिए। यहाँ पे जो ये लोकेशन है कोई मामूली लोकेशन नहीं है। मैं इस लोकेशन के बारे में थोड़ा सा आप लोग को बता देता हूँ। ये जो लोकेशन है ये बहुत ही ख़तरनाक जगह है भाई। ये खरगोन खरगोन करके जगह है और यहाँ पे पूरा का पूरा आदिवासियों का टोला है। एक भाई कुछ आवाज़ भी आ रही है, कुछ ज़्यादा ही मुझे आज डर लग रहा है क्योंकि मैं अकेले आया हुआ हूँ। हाँ, तो मैं आप लोग को बता दूँ यहाँ की एक स्टोरी है, और स्टोरी ये है कि एक आदिवासी की लड़की थी और यहीं बगल के गांव का एक पाटीदार का लड़का था। वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। भाई बहुत ही ख़तरनाक ख़तरनाक आवाज़ें आ रही हैं, समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। तो एक दूसरे से वो लोग प्यार करते थे और फिर वो दोनों लोग एक दूसरे से मिलने के लिए रात में आए और आदिवासी लोग रात में शिकार करने के लिए निकले थे तो वो लोग को देख लिए। उसके बाद में उसके बाद भाई आवाज़ें बहुत ख़तरनाक ख़तरनाक आ रही हैं। देखता हूँ मैं क्या है, आगे की तरफ चलता हूँ। तो भाई मैं रिस्क लेके आगे की तरफ चल रहा हूँ। देखता हूँ कितना गांव वाले सही बताते हैं और कितना गलत। वैसे डर तो भाई लग रहा है क्योंकि मैं अकेले आया हुआ हूँ। और जैसा कि आप लोग ये जंगल देख ही सकते हैं कितना भयानक और कितना ख़तरनाक है। भाई आवाज़ें आ रही हैं।
जैसा कि आप लोग आवाज़ सुन ही सकते हैं, कितना खतरनाक आवाज़, कैसी कैसी आवाज़ यहाँ से आ रही हैं। कौन हो? ऐसा लग रहा है जैसे कोई बात कर रहा हो। किसी की चलने की आवाज़ भी आ रही है भाई। और मैं डर के मारा मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूं, लेकिन मैं फिर भी कोशिश कर रहा हूं कि दिखाई दे जाए। कौन हो? अगर कोई हो तो मेरे सामने आ जाओ बिना मुझे हानि पहुंचाए। मैं आपको कोई हानि पहुंचाने के लिए नहीं आया हूं। भाई किसी की रोने की भी आवाज़ आ रही है। भाई डर तो लग रहा है, लेकिन मैं फिर भी अंदर की तरफ चल रहा हूँ, देखता हूँ क्या है। भाई ओ भाई साहब, कौन है यार यहाँ पे? कोई तो है भाई, कोई तो है जो बार बार परेशान कर रहा है। ओ भाई साहब, भाई बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक जगह है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं कितना रिस्क लेके आया हूँ ये तो सिर्फ मैं ही जानता हूँ, क्योंकि मैं अकेले आया हूँ और कोई कोई अपना राज्य भी नहीं है भाई। मैं आया हुआ हूँ इंदौर में शूट करने के लिए और मेरा दिवाकर भाई का तो तबीयत ख़राब है, वो आया नहीं साथ में। मैं कैसे कैसे मैं क्या करके आया हूँ, बहुत ही ज़्यादा घबराहट हो रही है मुझे भाई, डर तो लग रहा। ओ भाई साहब क्या है भाई यहाँ से बहुत ही खतरनाक खतरनाक आवाज़ें आ रही हैं। मैं अकेले आया हूँ इसलिए बहुत ही ज़्यादा डर भी लग रहा है मुझे। मैं फिर भी एक बार अंदर की तरफ चल रहा हूँ, देखता हूँ क्या है। ओ भाई साहब, यहाँ पे कोई है? कौन हो? जैसा कि ये कौन हो? भाई।